Hello everyone, welcome to YES Academy. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे। आप लोग को बता दूं, बहुत सारे बच्चे एग्जाम में पूछ रहे हैं कि सर क्या ये परीक्षा जो है कैंसिल हो सकती है, क्योंकि भोपाल में जो एग्जाम हो रहा था वहाँ पे कॉन्स्टेबल भर्ती एग्जाम में महिला ऑब्जर्वर जो थी वो संक्रमित पाई गई है और एक बच्चा भोपाल में ही एक बच्चा जो है परीक्षा हॉल से बाहर कर दिया क्योंकि उनको बहुत तेज़ी से बुखार था, सर्दी था और परीक्षा देने में असमर्थ हो रहे थे, इसके उन, उनको परीक्षा हॉल से बाहर कर दिया गया था। उस परीक्षा हॉल में 250 बच्चे बैठे थे। उस परीक्षा हॉल में 250 बच्चे बैठे थे। बहुत सारे बच्चे मैसेज कर रहे हैं इंस्टाग्राम पे कि सर क्या परीक्षा पोस्टपोन हो सकती है कि नहीं हो सकती है, पूरी न्यूज़ क्या है आइए जानेंगे। और आप लोग साथ साथ बात करेंगे MP college और एग्जाम जो होंगे, MP college के स्कूल और एग्जाम को उस पर क्या फ़र्क पड़ने वाला है। तो चलिए बिना देर किए वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। MP police constable exam के लिए day by day exam analysis मिलती रहेगी और जो MP college और स्कूल वाले हैं उनके लिए भी न्यू अपडेट जो भी होती है आप लोग इस चैनल पर सबसे पहले बता दी जाएगी। चलिए देखते हैं। सबसे पहले जो न्यूज़ है आप लोग को बता दूं, जो एमपी कोरोना लाइव है, सागर में कोरोना की दूसरी युवा मौत, यानी कल दूसरी मौत हुई थी। उनको बहुत सारी सर्दी थी, घर पे दवाई ले रहे थे और हल जल्दी से उनको निमोनिया हो गया, जिसके कारण उनकी मौत हो गई थी। एक युवती थी बाईस साल की। और आज ही की न्यूज़ है उन्नीस मिनट पहले की कि भोपाल में कांस्टेबल भर्ती एग्जाम में महिला ऑब्जर्वर की संक्रमित होने पाई गई हैं। उनको भी फिलहाल नहीं जहाँ पे एग्जाम हो रहा था उनको भी बाहर कर दिया गया था सेंटर से, और जो बच्चे को एग्जाम फीवर हुआ था उनको भी बाहर कर दिया गया था। अब फिलहाल इसमें जो नरोत्तम मिश्रा गृह मंत्री हैं उनके द्वारा क्या फैसला लिया जाता है, बोलता है इस पर जल्द ही फैसला लिया जाएगा। जो भी न्यूज़ होगी आप लोग को सबसे पहले बता दिया जाएगा, लेकिन आप लोग तैयार करते रहिए, ऐसा नहीं कि पोस्टपोन हो जाएगा। जो बच्चे संक्रमित पाए गए हैं उनको फिलहाल एग्जाम में बैठने नहीं दिया जाएगा, बाद में उनका पेपर लिया जा सकता है सत्रह फरवरी के बाद, उनका अलग से टाइम टेबल जारी किया जाएगा। अभी फिलहाल ऐसी कोई न्यूज़ नहीं है कि पोस्टपोन किया जाएगा। चलिए पूरी न्यूज़ क्या है पहले जान लेते हैं। और आप लोग को इस पर क्या रहा है कि एग्जाम पोस्टपोन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा इस न्यूज़ पर, ठीक है। सभी लोग बताइएगा अपना विचार। भोपाल में कांस्टेबल भर्ती एग्जाम के मित्तल कॉलेज सेंटर, कहाँ पे कौन सा कॉलेज है, मित्तल कॉलेज सेंटर पर ड्यूटी पर तैनात महिला ऑब्जर्वर की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। वहीं परीक्षा के दौरान एक कैंडिडेट को भी तेज बुखार होने के कारण परीक्षा से बाहर कर दिया गया। ये आप लोगों को बता दूं दैनिक भास्कर में छपा है। मंगलवार को इस सेंटर पर 250 उम्मीदवार एग्जाम दे रहे थे। इसके अलावा जेएनसीटी कॉलेज में भी साइट सुपरवाइजर, देखो जो साइट पर रहती हैं आप लोगों को कंप्यूटर सुधारने का काम करती हैं, उनको भी जेएनसीटी कॉलेज में साइट सुपरवाइजर तेज बुखार आ गया था। इसके बाद उसकी जगह दूसरे ड्यूटी लगा दी गई थी। देखो बहुत तेज़ी से एक कोरोना फैल रहा है, आप लोग सचेत रहिए, स्वस्थ रहिए, मास्क लगाइए, सैनिटाइज कीजिए अपने हाथों को और अच्छे से रहिए, क्योंकि आप लोग तैयार करते रहिए। इस न्यूज़ के न्यूज़ पर आप लोग उतना नहीं किए जब तक ऑफिशियल जब तक ऑफिशियल अपडेट नहीं आता तब तक आप लोग इस नहीं कीजिए कि पोस्टपोन आप लोग का एग्जाम हो जाएगा। साथ ही साथ आप लोग बता दूं सात सत्ताईस दिन में दस की मौत हो चुकी है, बहुत तेज़ी से यह फैल रहा है।
बहुत सारे ऑब्जर्वर का कहना है कि जो ये जो कोरोना है एमपी में फरवरी में पीक तक पहुंच सकता है, ऐसे सुनने में आ रहा है। सबसे ज़्यादा आप लोग को इंदौर में देखने को मिल रही है सबसे ज़्यादा कोरोना संक्रमित, उसके बाद भोपाल में, उसके बाद आप लोग जबलपुर, फिर ग्वालियर में है। ठीक है, आप लोग इस बात को जो गृह मंत्री बोले हैं, जो नरोत्तम मिश्रा है कि स्कूल कॉलेज पर जल्दी फैसला लेंगे। गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि कोरोना स्थिति पर सरकार नजर बनाए हुए है, गंभीर स्थिति होने पर स्कूल बंद करने का तत्काल निर्णय लिया जाएगा, लेकिन जो भी स्कूल होंगे उसको तत्काल बंद करने का निर्णय भी लिया जाएगा, ऐसा उनके द्वारा बोला गया है। इसी कोरोना को काल को देखते हुए आरएसएस का एक कार्यक्रम भी था, उसको भी फिलहाल रद्द कर दिया गया है। सोलह जनवरी को कार्यक्रम रखा गया, लेकिन इसको रद्द कर दिया गया, कैंसिल कर दिया गया है। जो भी अपडेट होता है आप लोग को इस चैनल पर सबसे पहले बता दिया जाएगा। आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।